हेलो फ्रेंड्स से करम्च वाल इवन चैनल आज मैं आपके लेक कर रहा है न्यू डिजाइन का लेडिस ब्लाउस इसको मैंने बिल्कुल डिजाइन बनाया हुआ है और एकड़ पार्टी वेर ब्लाउस बनाया हुआ है आप देख सकते हैं मैंने इस भी तुम न्यू डिजाइ बेज़े और मेरे वीडियो को शेर कीजिए चलिए फ्रेंड्स जीडो स्टार्ट करते हैं आज मना आना जा रही हूं लेडिज ब्लाउस जिसके लिए देखे मैंने ये दो कलर लिए हैं और इसमें टेन नंबर सलाई ली हुई है और देखे इसमें मैं डिजाइनर फंदे ड निकाल देंगे और देखे ये प्यर के साफ से फंदे पड़ते हैं एक डाल दिया और देखे ऐसे करा और इस पर से ऐसे निकाल दिया ये देखे एक सिंबल पड़ता है और एक इस तरह से देखे यहां से इसको ऐसे फसाएंगे इस तरीके से और यहां से इसे निकाल देंग इसको वापस ऐसे निकाल देंगे यह देखे यह देखे ऐसे एक सिम्बल डाल देते हैं एक इस तरीके से और देखे इसी तरह से मैं इसमें 60 फंदे डालूँगी 60 फंदे डालूँगी उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ यह देखे मैंने इसमें 60 फंदे डाल लिये हैं और देखे अगर आप बड़ा बना रहे हैं तो आप 5 फंदे अश्टा कर लीजिए 5 इस आगे वाले पले में और 5 पीछे वाले फंदे में तो आपका यह बड़ा हो जायागा और छोटा चाहिए तो आप 5 फंदे कम कर सकते हैं इस तरीके से चोटा और बड़ा दोनों आप बुन सकते हैं इसको और देखिए इसमें मैं पहली रोव सीधी बुनूंगी इस तरीके से कि इससे यहां से इसको सीधा बुनते हुए इस रोपो में कम्पलीट करूंगी और उल्टी रोप पूरी इल्टी दो रोप बना लेती हूं यहां पे दो रोप पूरी कर लिये और देखिए यहां पे second दवा लिया अगला बुना बापस इसे एक इस color से बुनेंगे एक bite color से बुनेंगे इस तरीके से और यह मैं सीधे side से ढाल रहे हूं तीसरी रो है यह देखिए इस रो को ऐसे ही complete कर दें यह देखिए एक रो मैंने पूरी कर ली अब देखिये इधा से उल्टे side से यह देखिए जो bite है उसको मैं bite से ही बुनाँगी यह देखिए ऐसे पिंक है उसको पिंक से इस तरीके से इसको इधर कर लेंगे और इससे बुल लेंगे जब इसको इधर कर रहेंगे तो इससे बुल लेंगे गाव कि आई कि एसे हुए मैं इसे पूरा कर दूँंगी यह देखिए मैं और चोटी वहले डेजाइन दाल के कम्प्लीट कर लिए आप देखिए यहां पे मैं दूसरी डेजाइन डालोंगी तो देखिए यहां पर यह वाला फंदा है जो उसको मैं इसी कलर से बुनूँगी सीधा इस तरीके से इसको इधर करूँगी अगला फंदा बाइट और ऐसे एक एक खंदा दोनों कलर से बुनते हुए यहां पर मैं इस रो को कम्प्लीट करूँगी यह देखिए ऐसे आजाएगी डिजैन दोनों धागे साथ में ले जाने है कम्प्लीट करती हुए यह देखिए इस तरह से एक रोप पूरी कर ली आप देखिए उल्टे साइड से भी इसको ऐसे ही बुनेंगे जो जैसा है उसको वैसे ही बुनेंगे बाइट है उसको बाइट बुनेंगे परपल है उसको परपल यह देखे ऐसे इसको इधर करते जाएंगे धागा साथ में दोनों रखने हैं यह देखे इस तरीके से मैं इसमें यहाँ पे यह दोनों तरफ की आठ रो पूरी करती हूँ दो रो पूरी हो गई है यह यहां पे डीजाइन डालके complete कर लूँ लिए यह देखे इस तरह से मैं यहां गया वालिजाइन डालऊंगे इस तरह से दोनों तरफ से इसको यह यह दा законч इसी तरह से दोनों साइड डाल डेंगे यहां पर यहां पर कंप्लीट करेंगे यह देख़े एघ्डर से एुझे किसलेगे इस तरीके से ऐसे अधर करेंगे तो इससे बुनेंगे इसको complete करेंगे है यह देखिए design पुरी हो गई अब मेरी इसमें अब यहां से मैं एक रो सीधी यहरे से आप मैं इसी color से एक color से ही बुनूँगे यहां से यह देखिए यहां से भी सीधी और उल्टे साइड से भी सीधी गांट इस्टेश इधर रहेगी सीधे साइड कम्प्लीट कर लेते हैं यह देखिए यहां पर मैंने दो रोग पूरी कर लिए हैं आप देखिए यहां से मैं बाइट कलर टेच करूँगी यह देखिए एक दो त 4-3-3 फन्दthe बिने एक उतार लिया, एक, दो, 3-i है… एक उतारा, एक, दो, तीन . यह देखए ऐससे रो कंप्लेट करेंगे यह देखए रो कंप्लेट कर लिया पलट लेंगे इसको आब दीखीए यहां से उताहुहा फन्दह उतारेंगे दागा इदर करेंगे और यह तीन फंदे हैं जो उनको में सीधा बुन रही हूं इस तरीके से दागा पीछे इस फंदे को उतार लिया दागा आगे इस तरीके से तीन फंदे सीधे फिर से दागा आगे यह फंदा उतारा दागा पीछे किया और यह तीन फंदे सीधे यह देखिए ऐसे इसको कम्प्री कर यह देखे द्रोंग आप देखिए फिरसे मैं यहां से लुक्त किए अब मैं फंदे चेंज करूंगी पैटर्न वही रहाएगा अब देखिए यह वाला आला फंदा अटार हुंगी आसे और देखिए एक अधर का और एक इन इसके आगए का यह तीन इससे हो जाएंगे वीच वाला उतार लिया यह देखें तीन बुने एक उतारा बस इतना ही इसमें चैंज है फंदे सर्फ चैंज हो रहा है और डिजाएं सेम रहेगी आप देखें इसी तरीके से मैं यहां पर यह दो दो यह डालूंगी एक यह एक और डालूंगी इ इसाय देखें यहांसे मैं ने बना के कमप्लीट कर लिए और देखें 2 मैं ने बैटके यह रोओड यह दाली है और दो इसकी अभी आप देखें यहांसे मैं पिर से यह चोट्याप्टि यह डीजाईन डालूंगी इसको मैं complete कर लेती हूँ यह देखिया इस तरह से मैंने यह चोटी वाली design डाल के complete कर लिए अब देखिया यहां से मैं सिर्फ एक color से बनूँगे इससे और यहां पे मैं सीधी रो बनूँगी यह देखिया और यहां पे मैं चार रो बनूँगी इधर से सीधी उल्टे साइड से उल्टी फिर सीधी फिर उल्टी यहां पे चार रो complete करके दिखाती हूँ आपको यह देखिया यहां पे चार रो मैंने पूरी कर ली है और देखिया अब मैं यहां से यह white color लगाऊंगी तो देखिया एक, दो, तीन यह देखिया तीन फंदे बुन लिए मैंने और देखिया एक, दो, तीन तीन रो नीचे से यहां से एक फंदा बना के लाऊंगी ऐसे यह देखिया इसको लूज रखना है अगले दो फंदे बुनोंगी और देखिये यहां से तीन रो नीचे से एक फंदा बनाया और देखिये दो फंदे बनाया उसके बाद फिर देखिये यह देखिये एक, दो, तीन तीन रो नीचे से बनाएंगे और उसके बाद दो भंदे बुनेंगे ये देखिए ऐसे अब देखिए एक दो तीन ये देखिए दो भंदे सीधे बुन लेंगे और देखिए रो ऐसे ही कम्प्लीट करेंगे ये देखिए लाष्ट तक मैंने इसको भुन लिया है लाष्ट में हमारे पास ये दो भंदे बचे हैं इनको ऐसे सीधा भुन लेंगे आप देखिए पलट लेंगे उल्टे साइड से देखिए एक भंदा उतारूंगे मैं और दो भंदे ये उल्टे बुनूंगे ऐसे और जो कि उल्टी रों कम्प्रीन आप चीदक्र कर लломहें अब में एक हैं दो यह दो पंदे मैंने बुने यहां पर इसे और यह जो हमाने हैं नीचे से बनाता मैंने उसको इस फंदे के साथ ऐसे बुनेंगे और इस पिंदे को अगले फंदे के साथ ऐसे निकाल दिया और इसको उठाया से और इसाथ वना उसके बाद इसको उठाकर अगले वंदे के साथ, यह इसको उठाकर, आगले निकाल देंगे, इसे इसकोम और आगले के साथ प्नी देंगे, यह यह रोह है, search चार रो का यह डिजाइन है तीसरी रो है यह देखिए रोब कम्प्लीट कर ली मैंने पलट लेंगे अब देखिए डिजाइन के चौथी रो उल्टे साइड इसको मैं उल्टा-उल्टा बुन लोंगी ऐसे इसमें कुछ निकानना है सिर्फ इसको उल्टा बुननना है यह दूनिचे से तीन रों नीचे से और दूर से पता चल जाएगा साथ साथ दिख रही है यहां से दीन रों नीचे से यह से यह देक दीन रों नीचे यह देखे आप देखिए इसी तरह से मैं इसमें कोई चेंजिंग नहीं है सिर्फ यह फंदे की आप चेंजिंग थी सेम डलेगी और सेम तरीके से मैं इसको मुड्डो तक पूरा करती हूँ जहां तक मुड्डे इसके आएंगे और करीब ही यह चार रो डालूंगी मैं आप अ चार बाइट की डिजैन डाली हुई है और अगर आप थोड़ा सा लॉंग पैंते हैं तो आप इसको बढ़ा लीजिए पांच या छे कर लीजिए और सोट पैंते हैं तो फिर आप मीडियम है यह अगर आप ज्यादा सोट पैंते हैं तो फिर आप कम कर लीजिए इस तरह से आपका छोटा और बड़ा दोनों हो जाएगा अब देखिए मैं मुड़े घठाऊंगी यहां से दोनों साइड से पाच पाच फंदे घठाऊंगी और पाच तीन दो एक करके इसमें मैं घठाऊंगी पहले में एक दो तीन चार और यह देखिए यह पांच एक यह फंदा है तो मैं एक और घठाऊंगी इसके साथ डिजैन बाला भी आ गया इसमें अब देखिए यह पांच हो गए इसके बाद मैं अपनी डिजैन को जिस तरह डाल रही हूं डालती रहूंगी इसी तरह यह पांच फंदे घटा दिए मैंने इस रों को कम्प्लीट कर लzing लाश्ट में 5 फंदे घटाऊंगी यह देखिए मैं लाश्ट तक भुन लिया आख देखिके इसको पलट लेंगे और इधर से भी पांच फंदे घटा दूंगी मैं यह देखिए एक थो तीन चार और यह पांच पांच घठाने के बाद इस रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर देंगे यह देखिए पांच मैंने घठा दिये थे अब इसके बाद में तीन घठाऊंगी इसे बाइट बाले से एक दो और यह अब इस्से तीन यह देखिए यह तीन फंदे घठा दिये तीन दो एक करके मैं घठा रही हूँ इसमें और देखिए अब छीड़ जहां से मेरी डली हुई है वहां से में इसमें डिजान डालते हुए इस रो को complete करूँगी यह देखिए यह रो पूरी कर दी मैंने यहां तक अब इधर भी तीन फंदे गटाऊंगी मैं ऐसे दो और यह तीन यह डिजैन वाला फंदा है इसलिए मैं यहां पर डबल फंदे ले रही हूँ यह तीन हो गए उसके बाद मैं इस रो को complete करूँगी यह देखिए अब मैं सीधे साइड आ गई हूँ अब मैं इस रो में दो फंदे गटाऊंगी यह देखिए इस तरीके से यह डिजैन वाला है तो मैं यहां पर डबल फंदा गटा रही हूँ और देखिए अब मैं एक एक फंदा इसमें गटाऊंगी और देखिए यहां पर यह ऊपर 34 फंदे रह जाएंगे तब तक मैं एक एक फंदा रो पर गटाते जाऊंगी और इसको बनाते हुए complete कर लूँगी उसके बाद दिखाऊंगी यह देखिए इस तरीके से मैंने गटा लिये हैं औ और हमारे पास इस रो में 34 फंदे हैं 34 फंदे हैं और देखिए अब मैं ऐसे ही बुनूँगी और यहां पर देखिए मैं चोटी वाली डिजाइन डालूँगी तो यहां पर देखिए इस तरीके से एक फंदा बुना और इसको इधर किया अगले धागे से यह मैं गले का बॉर्डर बना रही हूं इसी में यह अलग से आपको नहीं बनाना पड़ेगा यहां पर मैं कम्प्लीट करती हूं यह देखिए उल्टे तरफ से जो बाइट है उसको मैं बाइट से बुनूँगी इस तरीके से इसको इधर करेंगे बुन लिया ऐसे इसी तर आपर आसे इस रो को इल्टे साइड से भी कंप्लीट कर देंगे यह देखिए अब मैं इस तरह की चार रो डालूघ तो मैं इसको डालके यह चार रो डालूघ उसके बाद एक चोटी वाली डालूँगे इसके ऊपर उसके बाद मैं दिखाती हो जिस तरह से मैंने ये डाली है यहां से मैं देखिए स्टार्ट कर देती हूं इस तरीके से दोन तरफ से इसको ऐसे ही बुनना है एक सीधा और इसको इधर कर लेंगे एक फंदबैट से और एक पिंक से इसी तरह से यहां आपे में चार रो बना के कम्प्लीट करते हैं यह देखिए इस तरह से मैंने गले का बॉर्डर बना लिया है अब देखिए यहां से एक रो में सीधी बुन दूँगे उसके बाद इन फंदों को क्लोज करूँगे इस तरीके से सीधा बुनते हुए कम्प्लीट करेंगे यह देखिए यहां तक मैं सीधी रो बुन दी है अब देखिए इन फंदों को बंद कर दूँगे सभी को दो का एक करते हुए उल्टे तरफ से मैं सभी फंदे बंद करूँगे यह से इस तरीके से बंद करती हुए यह देखिए इस तरीके से मैंने फ्रेंट पार्ट बना लिया आया यह और आप बैक भी इसी तरीके से बनाऊंगी यह दो चाहिए सेम बनाऊंगी मैं और इन दोनों को बना के कम्प्लीट करती हुए देखिए इस तरह से मैंने कम्प्लीट कर